इनके लब रंगी की निछावर थी कि जिसने।
एक सवाल ये है कि हम अंडरवियर पहनते हैं और कभी नहीं भी पहनते तो कभी-कभी पेशाब के कतरे जो है वो एक आध बार निकल जाते हैं, तो उसको कैसे साफ़ करें कपड़े पे से? क्या सिर्फ तीन बार हाथ फेर देने से, गीला हाथ फेर देने से पाक हो जाएगा या फिर निचोड़ना ज़रूरी है? और मस्जिद वगैरह में है तो इस तरह से कैसे साफ़ करें कपड़े को? यानी ये मसला जो है ऐसा होता है कि कतरे वगैरह आते हैं और कतरे आने के बाद कपड़े के ऊपर एक या दो कतरे पेशाब के लग जाते हैं, तो ऐसी सूरत में जो है वो कपड़े पे क्या सिर्फ तीन मरतबा गीला हाथ फेर देने से पाक हो जाएगा? तो इस तरह से कपड़ा पाक नहीं होगा अगर उस पर तीन मरतबा गीला हाथ फेर दिया, बल्कि गीला हाथ फेरने से वो नजासत और ज़्यादा फैल जाएगी, कपड़े का नापाक दायरा और ज़्यादा बढ़ जाएगा। इसमें होगा ये कि उस कपड़े को धोना पड़ेगा और एक कपड़े को सबसे आसान धोने का तरीका वो ये है कि अगर किसी के कपड़े पे नजासत लगी हो, मसलन एहतलाम हो, मनी हो या पेशाब वगैरह की बूंदें हो, तो ऐसी सूरत में जिस हिस्से पर वो नजासत लगी है फ़कत उतना हिस्सा भी अगर पानी से धो दिया जाएगा तो भी पूरा कपड़ा वो पाक माना जाएगा। लोगों को इस बारे में ज़्यादा नॉलेज नहीं होती, ख़ास तौर से इस मसले में तहारत के, कि अगर एक दो कपड़े पे बूंदें पेशाब की होती हैं तो वो पूरा कपड़ा धोना समझते हैं कि पूरा कपड़ा धोया जाएगा। अगर बदल लिया है तो भी हर्ज नहीं, पूरा धोया तो भी हर्ज नहीं, लेकिन अगर वो एक दो बूंदें भी धो ली जाएंगी तो भी उससे जो है वो कपड़ा पाक हो जाएगा। दूसरी चीज़ ये है कि अगर पेशाब की एक आध बूंद कपड़े पर है, यानी एक आध बूंद आने के बाद वो एक दिरहम की बराबर नहीं फैली, बहुत छोटी ही है, तो ऐसी सूरत में उसको बग़ैर धोए भी अगर नमाज़ पढ़ेंगे तो कपड़े में इसी तरह नमाज़ भी वो हो जाएगी, अगरचे ख़िलाफ़ सुन्नत होगी, अगर इतना वक्त नहीं मिलता धोने का तो इस सूरत में वो नमाज़ उस कपड़े में पढ़ी जा सकती है। अब यह कि अगर कपड़े पे कहीं पेशाब की बूंदें या एहतलाम से मनी लगी हुई है तो सिर्फ उतना कपड़ा कि जिस पे मनी है उसको पकड़ के आसानी से धोया जा सकता है और उसको धोने के बाद वापस उस कपड़े को पहन लिया जाएगा, तो ये ज़्यादा आसान है। मैं आपको प्रैक्टिकली दिखा देता हूँ एग्ज़ाम्पल के तौर पे, जैसे कि अभी ये आप इस कपड़े को समझेंगे, ये एक टावल है, एग्ज़ाम्पल के तौर पे आप समझेंगे कि इसके जो वाइट वाला पोर्शन आपको नज़र आ रहा है, समझ लीजिए कि यहाँ पर पेशाब की कुछ बूंदें हैं, बाकी इसको आप कुछ भी तसव्वुर कर लें, पैजामा वगैरह कुछ भी। तो अगर सिर्फ कहीं पर इतनी ही जगह पर मान लो मनी या कोई ऐसी चीज़ पेशाब वगैरह की बूंदें लगी हैं, तो आप इस कपड़े को सिर्फ इतने को, यानी कि उस दायरे से थोड़ा सा ज़्यादा ले लें। इतने को अगर आप इसको लेके और इसको भी सिर्फ अच्छी तरीके से ना धो लेंगे, पूरे अच्छी तरीके से पूरा मल के कपड़े को धोने के बाद इसको साफ़ कर लेंगे और ये धुल जाएगा, तो बाकी का ये जो कपड़ा बचेगा यानी ये सब कपड़ा जो है वो ऑलरेडी पाक है। तो सबसे आसान तरीका है नजासत के कपड़े को इसी तरीके से पेशाब या मनी की बूंदें हों तो जिस जितने कपड़े के ऊपर वो बूंदें लगी हों आप सिर्फ उतने कपड़े को अलग करें और उसको टंकी के नीचे अच्छी तरीके से मल के धो दें, दो तीन दफ़ा चार दफ़ा, और इसको खूब अच्छे से निचोड़ दें, फिर इसको धो दें, फिर इसको खूब अच्छे से निचोड़ दें। तो जब ये कपड़ा पाक हो जाएगा तो बाकी कपड़ा जो है वो पाक रहेगा, उसको आपको अलग से फिर पाक करने की ज़रूरत नहीं होगी। और ये इस्लामी बहनें भी कर सकती हैं इस किस्म के जो नापाक कपड़े मशीन वगैरह के अंदर डाल देती हैं, उनका भी सवाल होता है कि पाक नापाक मिलाते हैं, तो अगर वो नापाक कपड़े को कि जहाँ नापाकी हो अगर वो इतना हिस्सा अलग से धो दें तो भी मामला आसान हो जाएगा। और घर में रहने वाले इस्लामी भाई को चाहिए कि ऐसा कपड़ा कि जिसमें नजासत हो वो उसको गुस्ल के दौरान ख़ुद ही उतने हिस्से को पाक करके डालें, ताकि घर में इस तरीके का मामला इस्लामी बहनों को ना करना पड़े और ये जो है अच्छा भी नहीं लगता। हाँ, अगर वाइफ है तो एक अलग बात है, लेकिन हर घर में जो है हर किसी की अगर शादी नहीं हुई हुई तो ऐसी सूरत में जो कपड़े जो है ना माँ बहनें धोती हैं तो उनके लिए आसानी होगी, आजमाइश उनके लिए शर्म का जो है मामला नहीं होगा। तो लड़कों को भी चाहिए कि गुस्ल के दौरान कच्छे पे अगर कोई ऐसी चीज़ अंडरवियर पे नापाकी, पेशाब, मनी, मज़ी वगैरह कोई लगी है तो उस हिस्से को टंकी के नीचे खूब अच्छे से धो के साफ़ कर दें। बाकी कपड़ा ना धोएं, घर वाले नॉर्मल मशीन में डाल के उसको धो देंगे तो ठीक रहेगा, लेकिन वो कपड़ा पाक हो जाएगा। अब अगर मेले कपड़े सारे मशीन के अंदर डाल के धोए जाएंगे तो सब कपड़े पाक रहेंगे। ये तरीका सबसे ज़्यादा आसान है उन लोगों के लिए कि जो नापाक और पाक कपड़े मशीन में डाल देते हैं, या उनकी शिकायत होती है कि कपड़ा दो बार धोना पड़ता है, पहले हम धोएं फिर वो धोएं, तो पूरा ना धोएं, सिर्फ इतना धोएं, तो इस तरीके से काम चल सकता है। तो ये जो आपका सवाल था कि अगर कपड़ा मस्जिद में है और पेशाब की एक आध बूंद है तो दिरहम से कम है तो इसी तरह नमाज़ पढ़ सकते हैं, और अगर दिरहम के बराबर या ज़्यादा है तो जो तरीका मैंने बताया इस तरीके से कपड़े को आसानी से धोया जा सकता है।
पत्थर में हसन लाले पुरनवार बनाया।